हिमाचल किसान सभा ने उबायुक्त शिम्ला अमित कर्षप के माध्यम से प्रदेश सरकार को ग्यापन सौंप कर मांग की है कि प्रदेश में सेब सीजन के चलते सरकार श्रमिकों की व्यवस्था ढूलाई के लिए वहनों की व्यवस्था और उचेत दामों पर काटन वाट्रे की व्यवस्था करे ताकि बागवानों की समस्याओं का समाधान हो सके हिमाचल किसांसभा की राज्य कमेटी का एक प्रतिनीधी मंडल राज्य वित्थ सचिव सत्यवान पुंडीर के ध्यक्ष्टा में उपयुक्त जिलाशिमला अमित कशप से मिला और उपयुक्त के माधहम से सरकार को ग्यापंसों पा हिमाचल किसानसभा के राज्य वित सचिव सत्यवान पुंडीर ने कहा कि कुरोना महामारी के दौरान सेप सीजन बागवानों के लिए किसी चुनाौती से कम नहीं है बागवानों को लेबर की चिंता सता रही है ऐसे में सरकार को इस समस्या का समाधान करने के लिए ठोस कदम उठाने चाहिए उन्होंने ये भी कहा कि मंडियों में सेब की फसल आना शुरू होने लग गई है ऐसे में अगर मंडि में वाइरस का कोई मामला आता है तो चिंता और ज्यादा बढ़ सकती है उन्होंने मांग की है कि सरकार को सभी राजनैतिक दलों की बैठक बुला कर सुछाव आमंत्रीत करने चाहिए मांग कर रहे हैं कि जो सेब का मुद्धा है बागवानी क्योंकि माचल परदेश की आर्थिकी का मुख्य हिस्सा है और अभी ये शुरू होने वाला लगब हो ही क्या है शुरू लेकिन इसमें जो दिक्टे हमें लग रही है शुरू से जो आ रही है कि लेवर की एक बहुत बड़ी समस्या है जो लेवर भी नहीं आ देगा है दोसरी जो कायतन प्रवाइट करने की है वो एक बड़ी समस्या है तिसरा इसमें जो मार्केटिंग है मार्केट के अंदर क्योंकि ये संक्रमन का खत्रा बढ़ने की भी संभावना है और साथ में जो है इसमें रश्ड पढ़ने वाली तुकि इसमें तो कई राज्यों से रवर इनवाल बहुती है, ट्रक इनवाल होते हैं, हजार से जावाएं गारिया ये बहुती है, तो इसको जो है वो मंतिन दिजर लगते हुए, सरकार इसमें तुरूंत कोई फोस कदम जो ह तो यह अगर एकि और पार्टी मेटिंग बुराई जाए ताकि सवीकिती सुझाओं से इसमें कैसे इसको जो हैं कैसे इसको निवीत करना है तो इस दिशा में आज मनेए जिए आपन यहां पे दिशा पुषपाए कि सरकार तक यह पहुंचे और सरकार इसको तुरूंत संग्य